स्टॉक?
Good morning Anil ji. Good Anil ji, मेरा भी स्टॉक टेलीकॉम स्पेस में भारती एयरटेल है। इसमें एक अच्छा डेवलपमेंट हो चुका है कि इनका डेटा सेंटर में कार्लाइल करीबन पच्चीस परसेंट स्टेक लेने वाला है और करीबन दो सौ पैंतीस मिलियन डॉलर में डील हुई है। मुझे लग रहा है कि कंपनी आरपू को लेके बहुत वेल पोजीशनड है। आइडिया के नंबर्स अगर हमने देखे तो लग रहा है कि आने वाले दो तीन महीने में और भी market share expansion Bharti Airtel करेगा और अप्रैल टू जून की तिमाही के नंबर बहुत ही दमदार आने की उम्मीद रहेगी। तो इस लेवल पे जरूर खरीदे। स्टॉक ऊपरी लेवल से काफी गिर चुका है, तो करीबन छह सौ दस छह सौ पंद्रह का टारगेट प्राइस लेके यहाँ पे खरीदने का एक मौका बनता है। तो ये डेफिनेटली अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड करना चाहिए। Anil ji, I think numbers बहुत ही खराब है और ऐसा लग नहीं रहा है कि आने वाले कम से कम एक या दो क्वार्टर्स में कोई बड़ी री रेटिंग आएगी। इनफैक्ट कंपनी जिस प्रकार से अभी क्रूड के कीमतें चली है, अपस्ट्रीम कंपनीज के लिए बहुत दिक्कत की बात है और मुझे लग रहा है कि इस लेवल से भी स्टॉक से एग्जिट होना चाहिए। अगर किसी को पोजीशन लेना है तो मैं समझता हूं कि आईओसी या एचपीसीएल ये दोनों अच्छे विकल्प है करंट प्राइसेस पे, क्योंकि आने वाला क्वार्टर इन्वेंट्री गेन्स भी रहेंगे और क्रूड प्राइसेस स्टेबल भी हो चुके हैं। तो अपस्ट्रीम कंपनीज से निकल के आ, मेरे ख्याल से ओएमसी कंपनीज में निवेश करने का मौका आ, सही लगता है और ओएनजीसी से एग्जिट करें।
ओके, um, ये है आपके लिए ओएनजीसी पर।
दीपांशु, मुझे लग रहा है कि इवन करंट लेवल्स पे इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, क्योंकि अमृतसर और भटिंडा का जो उनको नेटवर्क मिला है ये डेफिनेटली बहुत ही अच्छी बात है। ऑलरेडी गुजरात में ये नंबर वन प्लेयर है और जिस प्रकार का इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया है, हमको लग रहा है कि इस साल और आगे एफ वाई ट्वेंटी टू के लिए भी ग्रोथ बहुत स्ट्रांग रहेगा। तो अगर कोई भी गिरावट अगर स्टॉक में आती है और इवन करंट लेवल्स पे कोई खरीदता है तो मुझे लग रहा है कि कंफर्टेबल रिस्क रिवॉर्ड बन सकता है। तो यहाँ पे खरीदने का ही राय रहेगी।
बिल्कुल, तो खरीदने की ही राय रहेगी। नजर रखिए गुजरात गैस पर, जिस तरह से लगातार रोज हम इस स्टॉक में भरपूर एक्शन देख रहे हैं। Avinash ji, J S P L Jindal steel and power, इसमें हमने पिछले कुछ दिनों से एक्शन देखा है। अब खबर आई है कि ओमान का कारोबार पूरी तरह से ये एग्जिट करने वाले हैं। तकरीबन वन बिलियन डॉलर्स की ये डील होने वाली है और फिर ये डायरेक्टली डेट रिडक्शन के लिए इस्तेमाल होगा। कैसे देखना चाहिए इस खबर को और इसके बेसिस पर स्टॉक पर आपकी क्या राय है?
दीपांशु, ये डेफिनेटली एक पॉजिटिव खबर है क्योंकि काफी समय से ये डील पाइपलाइन में थी और एक बिलियन डॉलर जो कंपनी इस अरेंजमेंट से जुटाएगी वो पूरी तरह से कर्जा रिपे करने में आएगी। तो ये अर्निंग्स के लिए बहुत पॉजिटिव खबर है। हमको लग रहा है कि इवन करंट लेवल्स पे जिस प्रकार का स्ट्रक्चर है और जिस प्रकार का ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री है, हमको लग रहा है कि एफ वाई ट्वेंटी वन भी इनके लिए काफी अच्छा रहेगा और होपफुली डेट कम होने के बाद जो अर्निंग्स ग्रोथ है उसमें कम से कम दस बारह परसेंट की इजाफा होगी। तो यहाँ पे डेफिनेटली एक अच्छा खरीदने का मौका बनता है। मेटल स्पेस में ये काफी अच्छा एक आउट परफॉर्मर साबित हो सकता है।
बिल्कुल, तो खरीदने का मौका बनता है इन लेवल्स पर इस खबर के बेसिस पर, और मेटल स्पेस में आउट परफॉर्मेंस का मौका आ सकता है। एस्कॉर्ट्स, इस पर नजर डालिए। जून की जो कुल बिक्री है इनकी वो आई है दस हजार आठ सौ इक्यावन यूनिट्स पर। ये आपके जो ऑटो सेल्स नंबर्स हैं आज आने वाले हैं और यहाँ पर भी आपको नजर रखनी पड़ेगी कि किस तरह की एक्सपेक्टेशंस बन रही हैं कंपनीज की तरफ से। एस्कॉर्ट्स वैसे तो काफी एक्टिव रहा है जहां तक इस स्टॉक का सवाल है, एक बार फिर से थोड़ा और एक्टिव होने की तैयारी में है। दस हजार आठ सौ इक्यावन यूनिट्स की सेल हुई है इनकी जून के महीने में। इसका ब्रेकअप भी देखेंगे। कुल बिक्री जो बढ़ी है तो अच्छे नंबर्स आए हैं, बल्कि आठ हजार नौ सौ साठ नौ हजार यूनिट से बढ़कर अब दस हजार आठ सौ इक्यावन यूनिट्स आई हैं। अविनाश जी, एक रिएक्शन आपका, टोटल सेल्स में बढ़ोतरी आई है, स्टॉक भी काफी अच्छा रहा है और हम देख रहे हैं कि परसेंटेज वाइज बेसिस भी टोटल सेल्स में अच्छी बढ़ोतरी है एस्कॉर्ट्स के लिए।
नहीं, बिल्कुल एस्कॉर्ट्स के नंबर्स काफी अच्छे हैं और जिस प्रकार से मैनेजमेंट कमेंट्री भी पहले थी कि ट्रैक्टर डिमांड ग्रेजुअली पिकअप हो रही है, ये नंबर्स डेफिनेटली मार्केट्स को प्लीज करेंगे और इसमें आज भी आपको एक अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। ओवरऑल हमको लग रहा है कि आने वाला साल एस्कॉर्ट्स के लिए काफी अच्छा रहेगा, क्योंकि रूरल रिलेटेड जो सेगमेंट्स है, स्पेशली ट्रैक्टर और एग्री के इंप्लीमेंट्स, यहाँ पे जिस प्रकार का अभी ये वॉल्यूम ग्रोथ देखने को मिला है, अगर ये होपफुली आने वाले क्वार्टर्स के लिए भी you know बरकरार रहता है तो इसमें यहाँ से भी अच्छी री-रेटिंग दीपांशु पॉसिबल है। तो मुझे लग रहा है कि डेफिनेटली स्टॉक में एक अच्छी तेजी आपको देखने को मिलेगी।
बिल्कुल, स्टॉक में अच्छी तेजी आपको देखने को मिल सकती है। Info Edge यहाँ पर थोड़ी वीकनेस आते हुए देख रहे हैं। अविनाश जी, Info Edge पर क्या व्यू है? कंट्री में तो लॉकडाउन एक्सटेंड हो गया पर ये कंटेनमेंट जोन्स में ही रहेगा। महाराष्ट्र में थोड़ा और स्ट्रिक्ट लॉकडाउन एक्सटेंशन है, जिस तरह से इनके बिजनेस पर असर आते हुए दिख सकता है। प्रमोटर ने भी छब्बीस से उनतीस जून के बीच एक लाख शेयर्स बेचे हैं, इतनी बड़ी बिकवाली नहीं है, बट जिस तरह से रिजल्ट्स के बाद रैली आई थी और अब इन लेवल से Info Edge पर क्या व्यू बनता है?
In fact Deepanshu, next twelve months की बात करें तो Info Edge के बिजनेस मॉडल में काफी दिक्कतें कंपनी को फेस करनी पड़ेगी। ओवरऑल इकोनॉमी का जो हाल है इसका सीधा इम्पैक्ट उनके एम्प्लॉयमेंट बिजनेस यानी नौकरी डॉट कॉम के बिजनेस पे आएगा। uh, रही बात उनके जो दूसरे बिजनेसेस है जैसे कि जोमेटो है, रियल एस्टेट के पोर्टल्स है, यहाँ पे हमको नहीं लग रहा है कोई बड़ी अपसाइड आएगी एटलीस्ट कम से कम दो या तीन क्वार्टर्स के लिए। तो मुझे लग रहा है कि फंडामेंटली अभी भी इस लेवल से you know stock को बेचा जा सकता है। करंटली हमको लग रहा है कि stock fairly you know expensive valuations पे अभी भी ट्रेड कर रहे हैं और uh, हालांकि जोमेटो के ऑपरेशंस थोड़े से चालू जरूर हो गए, लेकिन इसका इंक्रीमेंटल इंपैक्ट आपको अर्निंग्स पे आने वाले एक दो क्वार्टर्स में दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ से निकलने की राय रहेगी मेरे ख्याल से। You know निचले लेवल पे थोड़ा सा अगर और स्टॉक करेक्ट होता है तो तभी वापस खरीदने का मौका हम समझ सकते हैं, but at current levels definitely exit करें।
बताएं सर।
अनिल जी, जो दस की कमाई का पिक है वो रूरल प्ले है और हमको यहाँ पे महिंद्रा एंड महिंद्रा पसंद है। महिंद्रा एंड महिंद्रा ज़्यादातर पचास परसेंट रेवेन्यू ट्रैक्टर से कमाता है और अगर हम पूरे ऑटो सेक्टर को देखें तो ऑटो सेक्टर में सबसे कम जो कर्जा कंपनी के ऊपर है वो महिंद्रा के ऊपर है। और जो पिछले क्वार्टर में इन्होंने किया है, उन्होंने सियोंग नाम की जो उनकी सब्सिडरी है वहां पे पूरा तरह से उन्होंने उनकी इन्वेस्टमेंट राइट ऑफ की है। तो पिछले क्वार्टर का जो घाटा था वो हमको लग रहा है एक वन टाइम घाटा था और आगे नंबर्स अच्छे आने की उम्मीद है। तो यहाँ पे करीबन सिक्स टू ट्वेल्व मंथ्स का नजरिया कोई लेता है तो करंट प्राइस बहुत अट्रैक्टिव है, करीबन फाइव नाइंटी सिक्स हंड्रेड के टारगेट के लिए इसको एक अपने पोर्टफोलियो में जरूर इंक्लूड करना चाहिए।
तो एम एन एम ये है वो स्टॉक जहां पर आपको करनी है इन्वेस्टमेंट के लिहाज से खरीदारी। अविनाश जी की राय है एम एन एम में खरीदारी करने के लिहाज से।